Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आपको पता है जैसे Jkssb ने जो कल का जो एग्ज़ाम कैलेंडर है वो आउट कर दिया गया है, जिसमें बहुत सारे जो एडवर्टाइजमेंट नंबर थे उनमें जो एग्ज़ाम होने वाले थे उनके जहाँ पे नोटिफिकेशन निकाले गए, जैसे F double A, B L W, driver cadre के, हार्टिकल्चर में और कोऑपरेटिव में, इन सब में जो आपके एग्ज़ाम होने हैं उनका शेड्यूल Jkssb ने आउट कर दिया गया है। बट सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात है इस वीडियो में बात करने वाले हैं stock assistant, Veterinary Pharmacist, wildlife guard, forester और जो जूनियर असिस्टेंट के कुछ डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम थे उनकी जहाँ पे कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं निकाली गई। और सबसे जो इम्पोर्टेंट था एफएसआई, यानी कि फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के एग्ज़ाम के लिए जो इम्पोर्टेंट था, ठीक है, उसका जहाँ पे कोई भी अपडेट नहीं किया गया। अगर उसका अभी तक कोई अपडेट नहीं किया गया तो इसका मतलब कैंडिडेट को लग रहा है कि वो आउट कर दिया गया, यानी कि वो विदड्रा कर दी गई जितनी भी वैकेंसीज निकाली गई थी। बट अब कैंडिडेट्स ने उसके लिए साढ़े पाँच सौ रुपीज़ फीस भरी है, वो कौन भरेगा? और कैंडिडेट उसके लिए स्पेशली प्रिपेयर कर रहे हैं। जैसे मैं तीन सौ सत्ताईस वैकेंसी जो जूनियर स्टॉक असिस्टेंट और Veterinary Pharmacist की आई हुई हैं, उसके बाद wildlife guard की जो एक सौ नौ पहले थी, उसके बाद एक सौ सौ तक थी, ढाई सौ वो वैकेंसी थी, फॉरेस्टर की थी, ठीक है। सब वैकेंसी के लिए कैंडिडेट्स पिछले दो सालों से सफ़र कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के कैंडिडेट्स। जब जे के पी एस आई आया था उससे एक साल पहले वो फॉर्म लगे थे, लेकिन अभी तक उसका एग्जाम कंडक्ट नहीं हो रहा। तो इस तरीके से अभी तक इसको तीन साल हो गए और जो स्टॉक असिस्टेंट को भी दो साल होने वाले हैं, यानी कि पिछले जून चार ऑफ एडवर्टाइजमेंट नंबर दो हज़ार इक्कीस का था जो जून में नोटिफिकेशन आया था, और बाईस भी कंप्लीट हो गया, तेईस भी स्टार्ट हो गया, यानी कि डेढ़ साल पूरा हो गया, अभी तक उसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। तो इस तरीके से Jkssb से सभी कैंडिडेट्स की तरफ से एक ही रिक्वेस्ट है कि उनका एग्ज़ाम भी इस शेड्यूल को अपडेट करके इसमें इंसर्ट करिए, ताकि उन कैंडिडेट्स को भी अपनी परफॉर्मेंस दिखाने का मौका मिले। कुछ कैंडिडेट्स ने इन पे फॉर्म लगाए हुए थे, अभी उनकी प्रेपरेशन कर रहे हैं, उनका कोई भी कुछ नहीं किया जा रहा, लेकिन कुछ मान रहे हैं कि इसका एग्ज़ाम में जो भी अब नेक्स्ट अपडेट होगा वो बताया जाएगा, या कोर्ट केस है कुछ ऐसा भी सामने नहीं आया इन एग्ज़ाम को लेके, तो अभी तक कोई भी इसका अपडेट नहीं किया गया। तो हमने भी ग्रीवियंस जो डाली थी Jkssb को, उसका भी कोई रिप्लाई नहीं आया, और सभी की मदद से जो भी ग्रीवियंस डालेंगे या Jkssb को ईमेल करेंगे, इन सब का भी कोई ना कोई अपडेट दो। स्टॉक असिस्टेंट, Veterinary Pharmacist इतनी अच्छी वैकेंसीज हैं, इतने अच्छे कैंडिडेट्स ने प्रिपेयर किया है, बट उसके बाद भी इसका कोई अपडेट नहीं आया हुआ है। और बाकी बात करें B L W, F double A, इन सब के एग्जाम शेड्यूल पे कर दिए गए हैं, तो वो शेड्यूल आपने देख लिया होगा। तो आज के इस पार्ट में बस इतना ही। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए।